Hi everyone, welcome to Inspire Classes. ये वीडियो सीरीज़ का पार्ट नंबर नाइन है। लास्ट क्लास में एरर हम लोगों ने शुरू कर दी थी और एरर के बेसिक्स मैंने आप लोगों को वहाँ पे समझा दिए थे। टाइप्स ऑफ एरर के बारे में हम लोगों ने जिक्र किया था और उसके अलावा हम लोगों ने टाइप्स ऑफ एरर के ऊपर बेस्ड जो न्यूमेरिकल्स थे वो कर लिए थे। लाइक हमारे पास absolute error, mean value, mean absolute error, relative error, percentage error, तो उस तरह के बेसिक कैलकुलेशन के क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए थे और दो क्वेश्चन आपको होमवर्क से करने को दिए थे। ठीक है, तो आज हम लोग एरर के बारे में और आगे की बातें देखते हैं। तो अब हमारे पास जो मैंने आपको बताया था कि हम एरर कैलकुलेट करेंगे कि एडिशन में एरर अगर फार्मूला है तो कैसे निकालेंगे, subtraction, Multiplication, division, और अगर पावर में फार्मूला है तो एरर कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो अब यहाँ से कहानी स्टार्ट करते हैं। आपको ये पांचों की पांचों चीज़ें मैं एक एक करके समझाऊंगा। अगर आपको ये चीज़ें समझ में अच्छे से आ गई तो उसके बाद न्यूमेरिकल्स में कुछ नहीं है, क्योंकि इनके ऊपर आएगा न्यूमेरिकल ही आप लोगों के लिए। देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले बात आती है एरर इन एडिशन की। अब देखो बेसिक कॉन्सेप्ट से शुरू कर रहा हूँ बिल्कुल। सपोज करो कि मेरे पास दो क्वांटिटी हैं ए और बी जिनको मुझे मेजर करना है, ठीक है, और उनका समेशन मेरे पास कितना आया, जेड आया। दो क्वांटिटी थी ए और बी, यहाँ पे लेट कर लेंगे, let z is equals to A और बी, कि ए और बी हमने दो क्वांटिटी को ऐड किया, ऐड करने पे कुछ रिजल्ट तो आता है ना, उसको मैंने जेड में स्टोर कर लिया। अच्छा, अब इसके बाद मेरी बात सुनना। अगर हम लोग यहाँ पे ये माने if delta A, delta A क्या, डेल्टा से क्या शो करते हो, एब्सोल्यूट एरर शो करते हो ना, तो डेल्टा ए एब्सोल्यूट एरर है किसमें, जब आपने ए का मेजरमेंट किया था, भाई दो क्वांटिटी हैं ए और बी, जब आप इसको नापोगे तो उसमें भी कुछ एरर हो सकती है, जब इसको नापोगे तो उसमें भी कुछ एरर आ सकती है, बहुत सारी वैरायटी की पॉसिबल एरर होती हैं। तो ऐसा नहीं है कि हमने कोई क्वांटिटी मेजर करी तो हमेशा वो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट होती है, मेजॉरिटी ऑफ केसेस में उसमें कोई ना कोई एरर जरूर आ जाती है। तो डेल्टा ए क्या है, absolute error in A, A को मेजर करने में जो एरर आई वो ये है। इसी तरह से डेल्टा बी क्या है, डेल्टा बी है हमारे पास absolute error in the measurement of B, तो एब्सोल्यूट एरर किस में आ गई है, बी में आ गई। जब ए के मेजरमेंट में एरर आई है डेल्टा ए, बी के मेजरमेंट में एरर आई है डेल्टा बी, तो हम लोगों के पास टोटल आंसर इसका क्या आएगा, जेड। तो जेड का आंसर भी एक्यूरेट नहीं आएगा भाई, जब इन दोनों की वैल्यू में कुछ ना कुछ एरर आ रही है तो उनको जोड़ने के बाद जो आंसर आएगा उसमें तो कुछ ना कुछ एरर आएगी। तो इसी वजह से देयरफॉर डेल्टा जेड क्या हो जाएगा, delta Z will be the absolute error, absolute error in Z. किसकी वजह से आई है ये, due to A and B, due to error in A and B. ठीक है, ए और बी की एरर की वजह से हमारे पास जेड में ये एरर आ गई। अब ये वाली स्टोरी आप लोगों को हर जगह पे एज इट इज लिखनी है, इसको मैं बार बार नहीं लिखूंगा, तो ये ध्यान रखना कि हमारे पास डेल्टा ए क्या होगी, ए में एब्सोल्यूट एरर हो गई, ये बी में एब्सोल्यूट एरर हो गई, और इन दोनों एरर की वजह से हमारे पास जेड में एब्सोल्यूट एरर कितनी आई, डेल्टा जेड आई। मुझे यही कैलकुलेट करनी होती है कि मेरे रिजल्ट में टोटल एरर पॉसिबल जो है वो कितनी है, इसी को कैलकुलेट करते हैं। तो ये हम लोगों ने लिख लिया। देयरफॉर तो ए में जो एब्सोल्यूट एरर है वो डेल्टा ए आई है, तो ये पॉसिबिलिटी कितना हो जाएगा, A plus minus delta A लिखेंगे इसको, प्लस बी को क्या लिखेंगे, प्लस माइनस डेल्टा बी। भाई एब्सोल्यूट एरर को या तो ऐड करते हैं या सब्ट्रैक्ट करते हैं, भाई उतनी वैल्यू या तो ज़्यादा हो सकती है, उतनी वैल्यू या फिर कम हो सकती है। तो इतना हमारे पास वैल्यू आई, तो हमारे पास इक्वल टू में क्या चलेगा, z plus minus delta z, ठीक है। अब थोड़ा सा इसको अरेंज कर लो, तो z plus minus delta z is equals to A और b को तो एक जगह लिख लो, तो a plus b तो एक जगह पे आ गए, प्लस बाकी चीज़ों में से मैंने प्लस माइनस कॉमन ले लिया, तो क्या बचा, delta A plus delta B बचा, ठीक है, कोई इशू नहीं है। अब ज़रा ध्यान से सोचो, जो मेरे पास ये a plus B है और ये z है, ये कैंसिल आउट हो गए, क्यों, क्योंकि z की वैल्यू किसके इक्वल है, a plus B के इक्वल है, इसलिए z और a plus B आपस में कैंसिल हो गए। तो जो मेरे पास वैल्यू बची वो यहाँ पे कितनी बची, वो यहाँ पे बची plus minus delta z is equal to plus minus delta A plus delta B. Therefore क्या लिखोगे, therefore maximum possible error, maximum possible absolute error. कैसी एरर है जो लिखी हुई है, डेल्टा जेड एब्सोल्यूट एरर है ना, तो maximum possible absolute error in Z, तो कितनी आई है, वो आई है delta Z is equals to, भाई इसको प्लस माइनस लगाने की अब जरूरत नहीं है, तो delta Z is equals to plus minus delta A plus delta B. इसका सिंपल सा मतलब या जो लॉजिक हम लोगों को अब समझ में आता है फाइनली निकल के, वो ये बात समझ में आ रही है कि अगर हम लोगों ने दो क्वांटिटी मेजर करी, एक क्वांटिटी के मेजर करने में एब्सोल्यूट एरर आई डेल्टा ए, दूसरी क्वांटिटी को मेजर करने में एरर आई डेल्टा बी, तो जो रिजल्ट होगा ना, उस रिजल्ट को मेजर करने में जो टोटल एब्सोल्यूट एरर आएगी वो उन दोनों इंडिविजुअल एब्सोल्यूट एरर को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, और ऐड करने पे हम लोगों को टोटल एरर हमारी मिल जाएगी। तो ये कॉन्सेप्ट्स हैं, इन चीज़ों को बहुत अच्छे से समझना, आपको जब न्यूमेरिकल कराऊंगा तो ये सारी बातें अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो देखो सिंपल सी बात है ना कि ए और बी दो क्वांटिटी थी, तो हम लोगों ने ए और बी को तो डायरेक्ट ऐड कर दिया था, बट जब बात आई हम लोगों के पास भाई जेड तो ए प्लस बी से निकल जाएगा, डेल्टा जेड कैसे निकलेगा, तो डेल्टा जेड निकालने के लिए आप लोगों को दोनों क्वांटिटी की इंडिविजुअल एब्सोल्यूट एरर को आपस में क्या करना है, ऐड करना है। आप देखोगे ये कभी भी माइनस नहीं होगा, हमेशा ये ऐड ही होगा, ठीक है। तो ये एडिशन में इस तरह से हम लोग अपनी टोटल जो एब्सोल्यूट एरर होती है रिजल्ट में वो कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। अब ये चीज़ मैं दोबारा नहीं लिखूंगा, ये चीज़ अगले वाले subtraction में या फिर जब आप आगे पढ़ोगे Multiplication division, तो ये एज इट इज़ वहाँ पे फिर से कॉपी कर लेना कि डेल्टा ए, डेल्टा बी और डेल्टा जेड की वैल्यू क्या थी, ठीक है। चलो अब बात आती है एरर इन subtraction की, subtraction में एरर कैसे निकालते हैं। फिर से वही बात कि हम लेट कर लेते हैं कि दो क्वांटिटी हैं हमारे पास ए और बी, दोनों को माइनस करा और माइनस करने के बाद जो रिजल्ट आया उसको मैंने जेड में स्टोर कर लिया। साइड में वही सारी बातें लिखोगे कि डेल्टा ए अगर ए को नापने में एब्सोल्यूट एरर आई है, डेल्टा बी बी को नापने में आई है, तो रिजल्ट को नापने में कितनी आ जाएगी, डेल्टा जेड आ जाएगी। तो क्या लिखोगे, Z plus minus delta Z is equals to A plus minus delta A, bracket लगा लेना, माइनस बाहर चल रहा है, B plus minus delta B, ठीक है। बहुत आसान से फॉर्मूले हैं। तो Z plus minus delta Z is equal to A minus B को तो एक साथ रख दो, फिर इन दोनों क्वांटिटीज़ में से प्लस माइनस ए कॉमन रख लीजिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा मैं लिख देता हूँ, वैसे प्लस माइनस मैंने डेल्टा ए यहाँ रखा, और अब जब इस माइनस की मल्टीप्लाई अंदर करोगे तो ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा, ये माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस पहले और प्लस बाद में। इस बात से वैसे कोई फर्क नहीं पड़ता, बात वही की वही है भाई, है तो प्लस माइनस दोनों एक साथ ही ना, फिर भी लिख के दिखाने के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने आपको दिखा दिया यहाँ पे। अब a माइनस बी से z कैंसिल आउट हो गया, क्यों, a माइनस बी की क्या वैल्यू है, z है, तो मैंने a माइनस बी से z कैंसिल आउट कर दिया, तो मेरे पास क्या बचा, मेरे पास यहाँ पे delta z is equal to, हाँ जी, अब ये जो दो क्वांटिटी हैं प्लस माइनस ए, ये माइनस प्लस है ये प्लस माइनस है, एक ही बात है, कुछ भी मान लो। तो इसमें से मैंने क्या किया, प्लस माइनस को बाहर उठाया, तो क्या बचेगा, delta A plus delta B, ये वैल्यू बचेगी, ठीक है। तो क्या लिखोगे, देयरफॉर मैक्सिमम पॉसिबल एरर, हमें हमेशा मैक्सिमम पॉसिबल एरर देखनी होती है, हम हमेशा ये चेक करें कि वर्स्ट केस, बेकार से बेकार केस में कितनी एरर आ सकती है, तो इसलिए हमेशा मैक्सिमम एरर चेक करते हैं। अब मुझे बताओ जेड के मेजरमेंट में मैक्सिमम एरर कब आ सकती है, जब इनको माइनस करोगे जब प्लस करोगे, तो ऑब्वियसली बात है माइनस करने पे तो एरर कम हो जाएगी, प्लस करने पे मैक्सिमम पॉसिबिलिटी आएगी, क्योंकि हम वर्स्ट केस में, बुरे से बुरी सिचुएशन में ये चेक करने वाले हैं कि कितनी किसी पर्टिकुलर क्वांटिटी को मेजर करने में एरर आ सकती है। उसी केस के अकॉर्डिंग हम लोग अपने इंस्ट्रूमेंट्स डिजाइन करेंगे सो that वो एरर मिनिमाइज की जा सके। भाई अगर आपने मेजरमेंट ही सही से नहीं किया, आपको ये पता ही नहीं था कि मैक्सिमम एरर कितनी आ सकती थी, फिर तो आप इंस्ट्रूमेंट को गलत डिजाइन कर दोगे। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप वर्स्ट केस सिनेरियो निकालो कि बुरी सी बुरी सिचुएशन में कितनी एरर आ सकती है। तो इसलिए मैक्सिमम पॉसिबल एरर निकालते हैं। कौन सी एरर है बाय डिफॉल्ट, ये एब्सोल्यूट एरर है, डेल्टा जेड लिखा हुआ है ना, maximum possible absolute error in Z, तो कितनी है, तो delta Z is equals to, यहाँ पर भी क्या किया, यहाँ पर भी जो इंडिविजुअल एरर आई थी ना ए और बी की, उनको आपस में क्या कर दिया, उनको आपस में प्लस कर दिया। याद रखना माइनस कभी नहीं होगा। जिन दो क्वांटिटी में आप निकालने चाह रहे थे वो दो क्वांटिटी तो आपस में माइनस हुई है तब जेड आ गया, बट उनकी एब्सोल्यूट एरर हमेशा प्लस होंगी, they will always be plus, ठीक है, ऑलवेज प्लस आएगा। ये बात अपने माइंड में अच्छे से घुसा लेना, क्योंकि प्लस क्यों आएगा हमेशा, क्योंकि हम लोग हमेशा मैक्सिमम पॉसिबल एरर चेक करना चाहते हैं, वर्स्ट केस में एरर चेक करना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कितनी एरर आ सकती है किसी इंस्ट्रूमेंट से किसी चीज़ को मेजर करने में, इस वजह से हम हमेशा प्लस लेके चलेंगे, माइनस नहीं आएगा किसी भी केस में। तो ये subtraction का लॉजिक हो गया पूरा का पूरा। तो subtraction में क्वांटिटी तो आपस में सब्ट्रैक्ट होंगी, बट एब्सोल्यूट एरर क्या होंगी, ऐड होंगी। ये जब क्वेश्चन कराऊंगा तब बात बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी। अब एरर इन Multiplication, तीसरा केस, Multiplication में कैसे एरर निकालेंगे। अब देखो थोड़ा और ध्यान से यहाँ पे बातें और बढ़ जाएंगी। तो फिर से वही बात लेट करी कि भैया दो क्वांटिटी थी ए और बी, इनकी आपस में मल्टीप्लाई हुई हुई थी और इनका रिजल्ट मैंने इसी जेड में स्टोर कर लिया। साइड में आप एज इट इज लिखोगे कि delta A is the absolute error in the measurement of A, delta B, B में एरर हो गई, और इस तरह से जेड में कितनी आएगी, डेल्टा जेड आ जाएगी। देयरफॉर हम लोग लिख लेते हैं इस बात को और अच्छे से, ठीक है, वो साइड वाली बात अपने आप नोट कर लेना, वो ज़रूरी है।
ऐसे लिखा इसको, Multiplication चल रहा है, b plus minus delta b लिखा। अभी क्या करोगे, उधर वाली साइड पे दोनों ब्रैकेट्स की मल्टीप्लाई कर लो, एक ही ऑप्शन है। तो जब मल्टीप्लाई करोगे तो ए बी प्लस, यहाँ सॉरी प्लस माइनस आएगा, A delta B plus minus B delta A plus minus delta A into delta B, ठीक है। अब सुनो ज़रा, अब ये ए बी से तो जेड कट गया क्योंकि ए और बी की Multiplication कितनी है, जेड के इक्वल है, तो ए बी और जेड तो गायब हो गए, ठीक है। अब मुझे ज़रा बताओ कि जो ये एब्सोल्यूट एरर होती है डेल्टा ए या डेल्टा बी, तो बहुत छोटी वैल्यू होती हैं। जब दो बहुत छोटी वैल्यू की हम मल्टीप्लाई करते हैं, लाइक 0.01 है, इसकी मल्टीप्लाई 0.05 से आपसे करवाऊं तो जो आंसर आएगा उसमें तो चार प्लेस बाद जीरो लगेगा, यानी आंसर और भी छोटा हो जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ पे डेल्टा ए डेल्टा बी छोटी क्वांटिटी थी, उनकी मल्टीप्लाई करने पर आंसर और भी छोटा हो जाएगा। तो इतने छोटे आंसर को ऐड करने से या सब्ट्रैक्ट करने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो क्या लिखेंगे, since delta A and delta B are very small quantities, very small quantities, so their product will be, their product will be much smaller. तो उनकी प्रोडक्ट और भी स्मॉलर हो जाएगी, their product will be much smaller, है ना, तो प्रोडक्ट बहुत छोटी हो जाएगी। सो नेग्लेक्ट देम, इसको हम लोग नेग्लेक्ट कर देंगे, इनसे एरर पे कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला हमारे पास। तो बहुत माइन्यूट सी वैल्यू है तो इसको इग्नोर मार दिया। अब जो बचा उसको लिख लो ज़रा। अब बचा प्लस माइनस जेड है ना, is equal to plus minus A delta B plus minus B delta A. अब ये बड़ी अजीब सी वैल्यू बच गई है, इसको समझ नहीं आता बच्चों को ये कैसे समझ में आएगी, क्योंकि यहाँ पे तो ना तो आपके पास एब्सोल्यूट एरर ऐड हो रही है ना सब्ट्रैक्ट हो रही है, अजीब सी चीज़ें हैं साथ में ये आ गया। तो अब एक काम करो, सारे कंटेंट को आप किससे डिवाइड कर लो, अब सारे कंटेंट को ए बी से डिवाइड कर लो। तो plus minus delta Z upon A B, A B से मैंने इसे डिवाइड करा, कोई समस्या नहीं है। इसको मैं ए बी से डिवाइड कर लूँगा, मतलब सिंपल मैथमेटिक्स, ए बी से मैं सारे कंटेंट को डिवाइड कर लेता हूँ ताकि मैं इसको ईजी बना पाऊँ। ठीक है, मैंने ए बी से सारे कंटेंट को डिवाइड कर लिया। अब जब मैंने ए बी से सारे कंटेंट को डिवाइड कर लिया, जस्ट अ मिनट, जब ए बी से सारे कंटेंट को डिवाइड कर लिया तो यहाँ पे क्या हुआ, इस जगह पे ए से ए कट गया, यहाँ पे बी से बी कट गया, ठीक है। और यहाँ पे ए बी की क्या वैल्यू हो सकती है, this A B can be written as Z, है ना। इस ए बी को अगले स्टेप में क्या लिख दोगे, इंटू बी को जेड लिख दोगे, तो हमारे पास फाइनल वैल्यू क्या आएगी बनके, तो we will get finally plus minus delta Z upon Z. भाई ए बी की जगह तो मैंने जेड लिख दिया, is equal to plus minus common उठा लो यहाँ से, क्या बचेगा डेल्टा बी अपॉन बी और डेल्टा ए अपॉन ए। तो पहले लिख लो delta A upon A plus क्या आ गया डेल्टा बी अपॉन बी।
बात समझ में आ रही है? इस तरह का हमारे पास फार्मूला बना, यानी कि इस सिचुएशन में मेरे पास z की जो एरर आई वो एब्सोल्यूट एरर नहीं निकल के आई, अपॉन में z भी आ रहा है, तो ये क्या है, रिलेटिव एरर है z के मेजरमेंट में। तो z के मेजरमेंट में अगर रिलेटिव एरर निकालनी है तो कैसे करते हैं, तो जो दो क्वांटिटी है, मतलब मुझे यहाँ पे रिलेटिव एरर लिखनी है तो क्या लिखूंगा, delta z upon z is equal to delta A upon A plus delta B upon B. Again होना तो एडिशन ही है, तो मैक्सिमम पॉसिबल एरर तो यही आएगी। तो ये वाली जो एरर निकल के आई है ये क्या है, इसके आगे आप लिख लेना मैक्सिमम पॉसिबल, कैसी error, relative error, maximum possible relative error in Z, ठीक है। अब सपोज करो कि नहीं, हमें तो रिलेटिव एरर नहीं निकालनी, हमें तो एब्सोल्यूट एरर निकालनी, तो क्या दिक्कत है? आपके पास जब डेल्टा जेड अपॉन जेड की ये पूरी वैल्यू सॉल्व करके आ गई होगी तो इस वाले नीचे वाले जेड को उधर ले जाना, क्या बचेगा, सिर्फ डेल्टा जेड बचेगा, तो एब्सोल्यूट एरर भी निकाल लोगे। आप देखोगे कहीं क्वेश्चन में मुझे यही करना पड़ेगा, तो मैं इस तरह से फॉर्मूला लगाऊंगा और अकॉर्डिंगली अगर मुझे डेल्टा जेड निकालना होगा तो मैं इसको उधर ले जाऊंगा। एक एप्लीकेशन इसका छोटा सा बताता हूँ। सपोज करो कि मेरे पास मोमेंटम का फॉर्मूला है P is equals to M into V. मुझे एम की वैल्यू के बारे में बता रखा है उसने, यानी एम की वैल्यू भी पता है, इसमें एब्सोल्यूट एरर भी पता है, वी की वैल्यू भी पता है, एब्सोल्यूट एरर भी पता है। आपको पी में एब्सोल्यूट एरर निकालनी है तो क्या करोगे, फॉर्मूला तो Multiplication का फॉर्मूला है तो डेल्टा पी अपॉन पी चलेगा, is equals to plus minus वगैरह लिखोगे, delta M upon M plus delta V upon V, ठीक है। यहाँ से सबको कैलकुलेट कर लोगे तो डेल्टा पी अपॉन पी की वैल्यू आ जाएगी। फिर क्या करना, इस वाले पी को उठा के उधर ले जाना, तो क्या आ जाएगा हमारे पास, डेल्टा पी आ जाएगा। तो इस तरह से भी हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व किया करेंगे। तो बहुत ईजी चीज़ें हैं, बेसिक मैथमेटिक्स लगानी है तो आप आराम से ऐसे प्रोसीजर भी सॉल्व कर लोगे। तो ये Multiplication की कहानी मैंने आपको समझा दी, ठीक है। अब मूव ऑन करते हैं division पे। फिर से वही बात कि मान लिया z में हम लोगों ने स्टोर करी दो क्वांटिटी थी जिनको डिवाइड किया जाना था ए और बी नाम से। अब ए में जो एब्सोल्यूट एरर है वो साइड में आप लिखोगे, मैंने आपको स्टार्टिंग बता दिया था। बी में एब्सोल्यूट एरर डेल्टा बी, तो जेड में कितनी आ जाएगी, डेल्टा जेड आ जाएगी। देयरफॉर क्या लिखूंगा, z plus minus delta z is equal to A plus minus delta A. अब यहाँ थोड़ा ध्यान से देखना, यहाँ चीज़ें इतनी ईजी नहीं है जितनी आपने पहले पढ़ी थी, तो कुछ नई चीज़ आपको देखने को मिलेंगी यहाँ पे, देखते रहो। ये आया मेरे पास। अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, z यहाँ से कॉमन रख लूँगा, आपको अभी फायदा नजर आ जाएगा। तो यहाँ वन बचा, प्लस माइनस यहाँ पे क्या बचेगा, डेल्टा जेड अपॉन जेड बचेगा। भाई खुद सोचो ज़रा, जब z को वापस मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पे z, हाँ, और जब यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे तो z z cut जाएगा, डेल्टा z बचेगा। मतलब कि मैंने इसमें से z को जब कॉमन लिया तो मेरे पास ये कंटेंट बचा। अब ऐसे ही अब ये न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कर लो सेम टू सेम। यहाँ से a कॉमन रखो तो क्या बचेगा, one plus minus delta A upon A. यहाँ से कॉमन रख लो b तो क्या बचेगा, one plus minus delta B upon B.
ठीक है। अब सोचो ज़रा, अब z से किसको काट सकता हूँ, इस z से a अपॉन बी को काट सकता हूँ ना, क्योंकि z is equal to a upon b था, तो हाँ अब ये कट जाएंगे। अब जो बचा हुआ प्रोसीजर है, जो बचा मेरे पास डेटा, उसको लिख लो। तो one plus minus delta z upon z बचा एक तो मेरे पास ब्रैकेट में, और अब क्या ऊपर क्या बचा, one plus minus delta a upon a बचा एक ब्रैकेट में, और नीचे वाले ब्रैकेट की कितनी पावर है भाई, पावर वन है ना, तो उसको ऊपर ले जाता हूँ मैं, तो one plus minus delta b upon b की पावर कितनी हो गई, माइनस वन हो गई। ठीक है, इतना प्रोसीजर हम लोगों को अभी समझ में आया है। अब यहाँ पे एक बाइनोमियल थ्योरम लगेगी मैथमेटिक्स की, तो बाइनोमियल थ्योरम देखना कैसे लगेगी, मैं अभी पहले यहाँ पे साइड में लिख कर दिखा देता हूँ आपको। बाय बाइनोमियल थ्योरम एक चैप्टर होता है मैथ्स में इलेवंथ क्लास की। तो बाइनोमियल थ्योरम के अकॉर्डिंग एक बेसिक सा फॉर्मूला ये आता है कि वन प्लस एक्स की पावर एन है, ये n power positive negative fraction में कुछ भी हो सकती है। तो फॉर्मूला कैसे ओपन होता है, फॉर्मूला ओपन होता है वन प्लस ये पावर उतर के आ जाती है नीचे एन एक्स, ठीक है, one plus n x plus n n minus one upon two x square, और ऐसे ही ये सीरीज़ चलती रहती है ना, अप टू इन्फिनिटी तक चलती रहती है। खैर हमें उतनी सारे स्टेप्स पे नहीं जाना, हमारे पास ये हायर टर्म्स की कोई ज़रूरत नहीं है, बस मुझे तो कितना याद रखना है, मुझे तो स्टार्टिंग की दो टर्म से लेना देना है। तो बाइनोमियल थ्योरम जब अप्लाई करते हैं मैथ्स की इस जगह पे, तो वहाँ पे वन प्लस समथिंग की पावर समथिंग है, तो वो पावर उतर के देखो वन तो एज इट इज आया, पावर उतर के कहाँ पे आ गई, इस एक्स के पास आके बैठ गई, और हायर टर्म्स को हमने नेग्लेक्ट कर दिया क्योंकि वह बहुत छोटी टर्म्स आएंगी। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या होगा, जब बाइनोमियल लगाऊंगा तो माइनस वन यहाँ पे उतर के नीचे आ जाएगा, जब माइनस वन उतर के नीचे आएगा तो ये साइन पलट देगा, माइनस प्लस भाई उससे कोई फर्क नहीं पड़ता वैसे तो, प्लस माइनस दोनों तो आने तब भी हैं, बस पहले बाद में लिखे जाएंगे, और ये उतर के नीचे आ जाएगा, प्लस में क्या आया, प्लस में डेल्टा बी अपॉन बी, बस इतना और लिख लो यहाँ पे। तो ये बाइनोमियल थ्योरम का मैथमेटिक्स का यूज़ किया गया है यहाँ पे। देखो फिजिक्स में तो मैथ्स आपको हर स्टेप पे यूज़ करनी पड़ेगी, जहाँ जहाँ पे मैथमेटिक्स आती रहेगी मैं आपको बताता रहूँगा। डिफरेंशिएशन भी आप लोग इलेवंथ क्लास की मैथ्स में पढ़ते हो, तो physics11th ट्वेल्थ की बिना डिफरेंशिएशन या इंटीग्रेशन के नहीं चलेगी, आपको डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन के मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स भी आने चाहिए, वो जैसे जैसे आएंगे आपको सिखा दूंगा। पूरी फिजिक्स में मैथ्स बहुत इंपॉर्टेंट होती है, बिना मैथ्स के फिजिक्स नहीं चल पाती। वन माइनस उतर के आया तो ये माइनस प्लस हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ता, डेल्टा बी अपॉन बी, ठीक है। तो बाइनोमियल थ्योरम लगा के इस माइनस को उड़ा दिया मैंने यहाँ से। अब अगला स्टेप मेरे पास क्या बचा करने के लिए, यहाँ पे मैं दोनों ब्रैकेट की मैं आपस में मतलब मल्टीप्लायर के ओपन कर दूंगा इन ब्रैकेट्स को। तो चलो अब अगले स्टेप पे बढ़ते हैं। तो one plus minus delta z upon z तो मेरा चल ही रहा है। हाँ जी, अब क्या करेंगे, अब इस वन की मल्टीप्लाई इस सारे में करो तो ये एज इट इज आ जाएगा। तो करते हैं ज़रा, one minus plus delta b upon b ठीक है। और फिर क्या करेंगे, उसके बाद फिर हमारे पास इसकी मल्टीप्लाई हम लोग इसमें करेंगे। देखो इसकी मल्टीप्लाई मैंने इन दोनों में कर दी, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसकी मल्टीप्लाई के नंबर आए, अब इन दोनों में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, हमारे पास फिर से plus minus delta A upon A और plus minus delta A upon A into delta B upon B, ठीक है। अब सोचिए ज़रा, फिर से वही बात आ जाती है कि हमारे पास बहुत छोटी छोटी दो क्वांटिटी हैं, उनको मल्टीप्लाई किया जा रहा है और फिर बड़ी बड़ी क्वांटिटी से डिवाइड किया जा रहा है, तो बेचारा ये रिजल्ट तो बहुत ही छोटा हो जाएगा। तो क्या लिखोगे, since delta A and delta B are small quantities so their product will be very small. तो इनका प्रोडक्ट तो भैया बहुत ही छोटा हो जाएगा, their product will be very small. अब प्रोडक्ट इनका बहुत छोटा हो गया, सो नेग्लेक्ट देम, तो भैया इनको यहाँ से छोड़ दो, कोई ज़रूरत नहीं है, सो नेग्लेक्ट देम। तो one plus minus delta Z upon Z, हाँ जी वन, अब माइनस प्लस प्लस माइनस जैसे चाहो, मैं पहले ए वाले को लिख लेता हूँ, डेल्टा ए अपॉन ए और माइनस प्लस जैसे भी चल रहा है ये डेल्टा बी अपॉन बी, ये बचा। अब देखो ज़रा इस वन से ये वन भी कैंसिल आउट हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब मेरे पास क्या वैल्यू बची, plus minus delta Z upon Z, और यहाँ से प्लस माइनस कॉमन लोगे तो डेल्टा ए अपॉन ए, अंदर क्या करूँगा ऐड ही करूँगा, माइनस को मत छोड़ देना क्योंकि आपको मैक्सिमम पॉसिबल एरर निकालनी होती है, वर्स्ट केस सिनेरियो चेक करना होता है। तो maximum possible relative error in Z, maximum possible relative error in Z कितनी आई, delta Z upon Z maximum हमारे पास जो निकल के आई है that is plus minus delta A upon A plus delta B upon B, यानी फॉर्मूला division में है Multiplication में है, कोई फर्क नहीं पड़ता, सेम वैल्यू आ रही है। अगर एब्सोल्यूट एरर निकालनी पड़ती तो इतना कैलकुलेट कर लेता और बाद में z की मल्टीप्लाई ले जाके वहाँ पे कर देता, तो वो काम भी मेरा आराम से चल जाता। तो ये लॉजिक हमारे पास आया division का। तो division का फॉर्मूला भी बिल्कुल वही आया जैसे हमारे पास Multiplication का आया था, कोई फर्क नहीं है दोनों में। अब आते हैं हमारे पास पावर में अगर फॉर्मूले हैं तो उन्हें कैसे करेंगे, this is again important thing. तो इसके लिए एक एग्जाम्पल लेके देखते हैं। तो सपोज वही z हमारे पास एक क्वांटिटी है, यहाँ पे कांस्टेंट भी लूंगा ताकि हमें थोड़ी सी बात समझ में आ जाए। मैंने कांस्टेंट लिया फाइव, फाइव ले लो, पाई ले लो, कुछ भी ले लो, एक कांस्टेंट मैंने ऐसी फाइव मान लिया, ठीक है। हमारे पास एक क्वांटिटी थी ए, एक क्वांटिटी थी बी, बी की पावर मैंने मान ली सपोज स्मॉल पी, अपॉन में एक क्वांटिटी मेरे पास है सी, सी की पावर मैंने मान ली क्यू। इस तरह का एक कॉम्प्लिकेटेड सा फॉर्मूला है और मुझसे वही पूछा जाता है फिर से कि मुझे बताओ कि टोटल यहाँ पे जेड को मेजर करने में जो एरर आई है, चाहे वो एब्सोल्यूट एरर पूछे तो निकाल लोगे, रिलेटिव एरर पूछे तो निकाल लोगे, परसेंटेज एरर पूछे तो निकाल लोगे। अच्छा एक बात बताओ, पीछे वाले में अगर परसेंटेज एरर पूछता तो क्या दिक्कत थी, जब रिलेटिव एरर निकाल ली तो अगले स्टेप में क्या करते, अगले स्टेप में यहाँ पे 100 से मल्टीप्लाई कर देते तो delta Z by Z into hundred, ये क्या पड़ी जाती, परसेंटेज एरर। कैसे निकाल लेते तो भैया delta A upon A into hundred, A में परसेंटेज एरर, ठीक है, plus delta B upon B into hundred, B में परसेंटेज एरर। समझ में आ रही है ना बात, देखो कितनी आसानी से पूरा सॉल्व हो जाता। तो परसेंटेज एरर में अगर घुमाए तो हम लोग सीख चुके हैं पहले वाले क्लास में ही कि रिलेटिव एरर में हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने पर परसेंटेज एरर बन जाती है, ठीक। तो चलो इस पे आते हैं अभी सारे कॉन्सेप्ट पे। अब इसको कैसे सॉल्व करें, यहाँ मैथमेटिक्स थोड़ी और अच्छे लेवल पे लगेगी। मुझे ज़रा सबसे पहले लॉगरिथम तुम्हें पढ़ाना पड़ेगा। यहाँ पे लॉग के कुछ बेसिक फॉर्मूले ज़रा देख लो। अब लॉग के जो बेसिक फॉर्मूले होते हैं ये अलग से कहीं पे नोट कर लेना। अगर मेरे पास लॉग लिखा हुआ है, लॉग का एक बेस होता है, बेस वैल्यू होती है कुछ ना कुछ, तो मैंने e, small e, e stand for exponential, ये जो ई है मैथमेटिक्स में होता है, इसकी वैल्यू दो से लेके तीन के बीच में होती है, ये एक एक्सपोनेंशियल कांस्टेंट होता है, ठीक है, ई बोलते हैं इसको। जैसे हमारे पास पाई की वैल्यू होती है ना तीन पॉइंट एक चार, तो ऐसे ई भी होता है। तो लॉग ई बेस पे मैं मान के चल रहा हूँ सारी चीज़ें, तो log m plus log n, यानी लॉग में अगर मेरे पास दो दो चीज़ें हैं, बीच में प्लस लगा हुआ है, तो इनको बंद करके लॉग ये कहता है कि भैया आप क्या करो, दोनों को मल्टीप्लाई में लिख दो, m इंटू एन, एक ही लॉग लगा दो, दोनों को मल्टीप्लाई में लिख दो। या फिर जब दो चीज़ें मल्टीप्लाई में होंगी, बाहर लॉग लगा हुआ है, तो जब लॉग एंटर करेगा अंदर तो क्या कर देगा, दोनों को अलग अलग कर देगा और बीच में क्या लगवा देगा, प्लस लगा देगा। तो ये पहला फार्मूला आ गया। दूसरा फार्मूला लॉग का क्या कहता है कि भैया लॉग ई बेस पे m minus log e base पे n, अगर subtraction है तो लॉग ये कहता है कि लॉग ई बेस पे अब division कर दो m अपॉन एन का। तो अगर दो क्वांटिटी का division है तो पहले वाली क्वांटिटी के साथ लॉग माइनस दूसरे वाली क्वांटिटी के साथ लॉग। तीसरा फार्मूला जो लॉग का है वो ये कहता है कि लॉग ई बेस पे कोई वैल्यू है m, इसकी पावर है कुछ n, तो ये पावर जो है नीचे कूद के आ जाएगी। पावर कहाँ आ जाएगी, ये पावर उतर के लॉग से पहले आ जाएगी, तो n into log e base पे m, ठीक है भाई ये आए तो ये कर देंगे, ये आए तो ये कर देंगे, जैसे चाहो। तो आपके पास ये तीन बेसिक फॉर्मूले हैं जो लॉगरिथम के हैं, जो आपको यहाँ पे चाहिए होंगे, आपको आने चाहिए ये फॉर्मूले, ठीक है। देखो ये पूरा रिजल्ट समझा रहा हूँ आपसे, पावर में, एडिशन में, subtraction में, Multiplication में जितना भी पढ़ाया ना, कुछ एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा। ये अगर नहीं आता तो क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। क्वेश्चन को समझाने के लिए कि न्यूमेरिकल सॉल्व कर पाओ, उसके लिए इतना सारा कुछ पढ़ाया जा रहा है। ऐसा कुछ भी एग्जाम में नहीं आएगा कि ये सब फॉर्मूले डेराइव करवाए जाएंगे, पावर के फॉर्मूले डेराइव करवाए जाएंगे ना। आपको ये बेसिक सारा आना चाहिए सो that आप न्यूमेरिकल अटेम्प्ट कर सको, अदरवाइज न्यूमेरिकल इसके हिलेंगे भी नहीं आपसे। तो चलो अब ये वाला हमारे पास फॉर्मूला हो गया, तो अब इसको हम लोग अप्लाई करना शुरू करते हैं। तो मैं क्या करने वाला हूँ, सबसे पहले मैं यहाँ पे लॉग लूंगा, यहाँ से सारी बात समझ में आएगी, एक एक पॉइंट समझ में आएगा। पावर सब में पांचों में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पावर वाले फॉर्मूले होते हैं। Taking log on both side. Log एक मैथमेटिकल ऑपरेशन होता है, जैसे साइन कॉस टेन पढ़े हुए ना ट्रिग्नोमेट्री में, ऐसे लॉग भी होता है एक। तो दोनों साइड का जब लॉग लेंगे तो लॉग z, अब लॉग फाइव ए बी की पावर पी अपॉन सी की पावर क्यू, ठीक। अब यहाँ पे फॉर्मूला लगेगा नहीं लगेगा, एक क्वांटिटी ऊपर है एक क्वांटिटी नीचे है, तो m अपॉन एन वाला फॉर्मूला दोनों को माइनस में करके लिख दूंगा, तो लॉग z, हाँ जी क्या आएगा, लॉग फाइव ए बी पी, एक लॉग में तो ये आया, माइनस लॉग सी क्यू, है ना भाई, दोनों चीज़ों को इसको एक जगह लिख दिया, इसको एक जगह लिख दिया लॉग के फॉर्मूले से। अच्छा, अब यहाँ पे तीन तीन चीज़ों की Multiplication है, जब Multiplication होती है तो क्या करते हैं हम लोग, एडिशन करके लिख देते हैं, तो और तोड़ दो इसको। मैं एक एक स्टेप समझा रहा हूँ, शॉर्टकट से मैं चाहता एक लाइन में इसको सॉल्व कर देता, बट आपको एक एक बात बता रहा हूँ। आपको यहाँ पे सर कुछ लिखा नहीं नीचे बेस, तो जब कहीं पे कुछ नहीं लिखा होता नीचे तो वहाँ पे सब जगह ई माना जाता है, ई बेस है बाय डिफॉल्ट, लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। लॉग फाइव प्लस लॉग ए, सबको तोड़ दो अलग अलग, प्लस लॉग बी की पावर पी है यहाँ पे, ठीक है। माइनस में क्या चल रहा था, लॉग सी की पावर क्यू चल रहा था। अभी लास्ट फॉर्मूला क्या अप्लाई करोगे, पावर ही उतर के कहाँ जाएंगी, सारी नीचे आ जाएंगी। तो फाइनली लॉगरिथम लेके आप लोग इस तरह से इसको लिख पाए, लॉग फाइव प्लस पी बाहर आ गया, पी लॉग ए, सॉरी यहाँ नहीं आएगा, एक मिनट रुको मैंने गड़बड़ कर दी, पी लॉग ए नहीं आएगा, ए पे तो कुछ भी नहीं है, तो लॉग ए प्लस यहाँ पे आएगा P log B minus Q log C, ठीक है। फाइनली इस तरह से फॉर्मूला टूट गया। अब सोचो ज़रा, लॉग फाइव तो ये प्योर एक मैथमेटिकल, मतलब प्योर एक कांस्टेंट क्वांटिटी है ना भाई, ए बी सी तो वेरिएबल है हमारे पास, ये ध्यान रखना A B C variable quantity है, इनकी कोई ना कोई अलग वैल्यू होंगी, बट फाइव तो क्या है, कांस्टेंट है। तो अगले स्टेप में मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिया जाता है इनका पार्शियल डिफ्रेंसिएशन। क्या लेते हैं, पार्शियल डिफरेंशिएशन लेते हैं, और उसको डायरेक्टली तुम्हारे समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं लिख दूंगा कि कैसे लिखेंगे, इजी वे में करूंगा, बहुत ज़्यादा मैथमेटिक्स में नहीं जाऊंगा। तो अब इनका डिफरेंशिएशन जब मैं करूंगा, पार्शियल डिफरेंशिएशन भी दो तरह का होता है, ट्वेल्थ क्लास तक जो पढ़ाया जाता है वो होता है टोटल डिफरेंशिएशन, उसके बाद ग्रेजुएशन में जो आता है वो है पार्शियल डिफरेंशिएशन। पार्शियल डिफरेंशिएशन के कुछ कॉन्सेप्ट इलेवन ट्वेल्थ के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में यूज होते हैं, बहुत बेसिक वाले कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पर पार्शियल डिफरेंशिएशन करने वाला हूँ। अब पार्शियल डिफरेंशिएशन जब कॉन्स्टेंट क्वांटिटी का किया जाता है तो वो जीरो हो जाता है, ध्यान रखना। अब यही लिखने वाला हूं, taking partial differentiation on both side, ठीक है, टेकिंग पार्शियल डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन भी मैथमेटिक्स का एक ऑपरेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कैलकुलस नाम से मैथ्स होती है पूरी की पूरी, उसमें डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन कॉन्सेप्ट्स आते हैं, और डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो आगे तक फिजिक्स के हर एक स्टेप पे काम आता है, ठीक है। तो taking partial differentiation on both sides, दोनों साइड का पार्शियल डिफरेंशिएशन करने के बाद डायरेक्टली क्या आएगा, समझना मेरी बात, लॉग जेड, लॉग जेड का जब पार्शियल डिफरेंशिएशन कर देते हैं तो ये लिखा जाता है डेल्टा जेड अपॉन जेड, ठीक है। तो डेल्टा ऊपर आ जाता है, जेड नीचे आ जाता है, इतना तो आपको याद रखना पड़ेगा।
लॉग फाइव इसका आ जाएगा ज़ीरो, कांस्टेंट का पार्शियल डिफरेंशिएशन होता है ज़ीरो। लॉग ए क्या आएगा, डेल्टा ए अपॉन ए, ठीक है, लॉग ए का क्या आएगा, डेल्टा ए अपॉन ए। फिर क्या है नेक्स्ट में हमारे पास, p log b, p तो कांस्टेंट, p तो अलग हटा दो। देखो यहाँ पे कांस्टेंट के साथ वेरिएबल दोनों हैं, जब कांस्टेंट वेरिएबल दोनों साथ साथ होते हैं तो कांस्टेंट हट जाता है अलग और वेरिएबल का डिफरेंशिएशन करते हैं। यहाँ बेचारा कांस्टेंट ही कांस्टेंट था तो बेचारा मर गया, जीरो हो गया। यहाँ पे कांस्टेंट के साथ साथ क्या है, एक वेरिएबल क्वांटिटी भी है लॉग के पास बैठी हुई हमारे पास b, कुछ होगा ये मोमेंटम मास कुछ भी, तो p को अलग हटा के b का डिफरेंशिएशन करूंगा, तो p तो अलग हटा दिया, क्या आ गया, डेल्टा बी अपॉन बी। बाद में आप देखोगे ना चुटकियों में लिखे जाएंगे फॉर्मूले आपके, ये कुछ भी नहीं करना इतना सारा काम ही, तो इन डेप्थ कहानी समझा रहा हूँ। Minus Q minus Q delta C upon C, ठीक है, इतना लिख पाए। कांस्टेंट तो खत्म हो गया पूरा का पूरा। अब क्या लिखेंगे, देयरफॉर मैक्सिमम, हमें तो वर्स्ट केस सिनेरियो चाहिए भैया, मैं बार बार बोल रहा हूँ, तो मैक्सिमम पॉसिबल कैसी error, relative error, maximum possible relative error in which, in Z. क्या लिखोगे, delta Z by Z max अगर निकालना है तो क्या आया, प्लस माइनस बाहर ऐसी ही अपनी मर्जी से एक्स्ट्रा रख लेना, और जितनी भी क्वांटिटी अंदर नज़र आ रही है सबको क्या करोगे, सबको ऐड करोगे, माइनस की जगह भी क्या लगा दोगे, प्लस लगा दोगे। तो मैक्सिमम पॉसिबल एरर जो आ सकती है किसी फार्मूले में वो ये आ सकती है। तो ये फार्मूला बना, ये आपने किससे निकाला, ये आपने इस फॉर्मूले से निकाला, शॉर्टकट से। अब ज़रा मेरा शॉर्टकट सुनना, मैं इस फॉर्मूले को दोबारा से लिख के इतना सारा काम ना करवाए बिना डायरेक्ट लिखना सिखा रहा हूँ। तो हमारे पास ये फॉर्मूला मैं साइड में आपके लिए लिख देता हूँ। Z is equals to क्या था, just a minute, z is equals to हमारे पास क्या था, फाइव ए बी की पावर p अपॉन सी की पावर q। अब देखो शॉर्टकट इस तरह से, इससे एकदम से ये कैसे बनाएंगे। देखो हमारे पास z है तो भैया डेल्टा z अपॉन z लिख लोगे, delta z upon z max है ना, इज इक्वल टू, हाँ फाइव का तो खत्म भाई, कांस्टेंट तो उठाना ही नहीं है, याद रहना चाहिए कि कांस्टेंट अगर इससे फॉर्मूले में आता तो कांस्टेंट को तो भूल जाओ, वो तो जीरो ही हो गया था लॉग लेने के बाद। ये बात ना कि हम लोग जब ये एरर ट्रिक लगा रहे हैं तो उस सिचुएशन में कांस्टेंट क्यों नहीं लेते, तो ये इस तरीके से समझ में आती है जब आपको लॉग समझाया जाता है। अगर कोई आपको लॉग समझाएगा ही नहीं तो तुम्हें कभी ये पता ही नहीं लगेगा कि ये जीरो क्यों हो गया, इसे क्यों नहीं लेते। तब तुम्हें समझ में आ गया कि कोई कॉन्स्टेंट है, फोर पाई है, टू पाई है, कुछ भी है, तो ये कॉन्स्टेंट हटा दो, इसे भूल जाओ, तो इसे भूल गए हम लोग, ठीक है। पाँच को उड़ा दो, ए की जगह क्या लिखा जाएगा, ए के लिए आएगा डेल्टा ए अपॉन ए, ठीक है। फिर क्या है, पी की बी की पावर पी है, पावर को उतारो नीचे और डेल्टा पी अपॉन पी, तो पावर को उतारा नीचे, ये आ गया डेल्टा बी अपॉन बी, ठीक है। फिर सी की पावर क्यू है, नीचे है या ऊपर, इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता हम लोगों को, तो क्यू को उतारा नीचे, तो प्लस लगाओगे हर जगह पे, क्यू को उतारा नीचे, डेल्टा सी अपॉन सी।
देखो बना लिया ना एक लाइन में फार्मूला, कितनी आसानी से पूरा का पूरा फार्मूला डिजाइन हो जाएगा ऐसे। तो ये फार्मूला और ये फार्मूला ऐसे बनाना ये तरीका है, मेथड इनबिल्ट आता है तो चीज़ें समझ में आएंगी, अदरवाइज तो भैया ये है कि रट्टा मार लो, रटने वाली चीज़ हो जाती हैं, तो रटवाने वाला काम तो देखो कराना नहीं है। तो इसलिए आपको पता होना चाहिए कि ये फार्मूला कैसे बनता है, क्यों कॉन्स्टेंट यहाँ से उड़ा दिया जाता है। पार्शियल डिफरेंशिएशन पे भी इतना ध्यान मत देना, जितना भी समझाया उतना मोर देन सफिशिएंट है, ज़्यादा में भी कंफ्यूज हो जाओगे। तो पार्शियल डिफरेंशिएशन डायरेक्ट करा ऐसे, ध्यान रखना लॉग का जब निकालते हैं लॉग जेड लॉग एक्स कुछ भी है ना, तो अगर मेरे पास ऐसे लॉग एक्स नाम की क्वांटिटी है तो पार्शियल डिफरेंशिएशन करने पे ये डेल्टा एक्स अपॉन एक्स हो जाती है, इतना ध्यान रख लेना, बस छोटी सी बात, ठीक है। अब इसमें एक बात बहुत इंपॉर्टेंट और ध्यान देने वाली है, वो दूसरी बात ध्यान देने वाली जो है वो क्या है कि भाई यहाँ पे आपके पास ए बी और सी तीन क्वांटिटी थी, इनके ऊपर पावर भी थी पी और क्यू। तो देखो पावर जो है ना, पावर कहाँ पे आ गई, पावर उस की एब्सोल्यूट उसकी रिलेटिव एरर से बाहर आ गई, मल्टीप्लाई हो गई। अगर यहाँ पे तीन है, यहाँ पे दो है, तो अगर तीन है तो उस सिचुएशन में जो भी वैल्यू आई वो तीन गुना हो गई, अगर ये पाँच है तो जो भी वैल्यू आई वो पाँच गुना हो गई। इसका मतलब अगर हमारे पास कोई क्वांटिटी है जिसकी पावर सबसे ज़्यादा है तो उस सिचुएशन में उस क्वांटिटी को सबसे ध्यान से मेजर करना चाहिए, क्योंकि अगर आपने सपोज ये बी क्वांटिटी थी, इसको मेजर करने में केयरलेसनेस कर दी बहुत ज़्यादा, तो उसका मतलब इसमें एरर ज़्यादा आएगी। अब इसमें एरर ज़्यादा आएगी तो उसका मतलब इसकी पावर हाईएस्ट है, इसमें एरर आई पाँच परसेंट की, तो इसकी पावर थी तीन, तो कितना हो गया पंद्रह परसेंट की एरर आपने इसमें कर दी। तो इसलिए जो क्वांटिटी जित पे जितनी ज़्यादा हाई पावर होती है उसको उतना ही एक्यूरेटली मेजर करना होता है, ठीक है ना। तो इस बात को आप यहाँ पे नोट कर लेना, मैं ऐसे बोल देता हूँ, यहाँ पे जगह तो है नहीं कि इस बात को नोट बना के लिख लेना, ऐसे लिख लेना, higher power term should be measured with very carefully, यानी higher power term should be measured very carefully. जिस पर्टिकुलर फार्मूले में जो हाईएस्ट पावर होगी उसको सबसे, उस क्वांटिटी को सबसे ध्यान से मेजर करना होता है, ठीक है। इसके ऊपर एनसीईआरटी में क्वेश्चन भी पूछा हुआ है। हाईएस्ट पावर होगी, क्योंकि आपको समझ में आ गया ना कि अगर पावर हमारे पास ज़्यादा होगी तो पावर से तो मल्टीप्लाई हो जाती है फॉर्मूले लगाते वक्त, तो इसका मतलब वहाँ पे एब्सोल्यूट एरर जो आएगी वो टोटल बहुत ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। और परसेंटेज एरर बनाने में कुछ नहीं है, इसी में परसेंटेज एरर बनानी होती तो सौ से मल्टीप्लाई, यहाँ पे सौ से पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देते, परसेंटेज एरर भी बन जाती। तो इतना बेसिक हम लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया। अब एक दो पहले इस पर क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर बाकी क्वेश्चन हम अपनी लास्ट क्लास में करेंगे। देखो, the length of two cylinders are measured to be L one इतना आया, एल टू मेरे पास इतना आया, तो एल वन इतना है। देखो एल वन में जो ये दो वैल्यू है ना, तो ये तो मेरे पास मेरी एल वन की वैल्यू है, और ये जो प्लस माइनस करके लिखा हुआ है ये क्या है, उसमें लीस्ट काउंट है, उसकी डेल्टा एल वन है। ऐसे ये क्या है, ये मेरी एल टू है और ये मेरी क्या है, ये मेरी डेल्टा एल टू है, प्लस माइनस करके जो लिखा हुआ है। आपको डिफरेंस निकालना है लेंथ का एरर लिमिट के साथ, यानी अब डिफरेंस कैसे निकालेंगे, हमारे पास चारों वैल्यू तो मैंने आपकी लिख दी, तो आप सॉल्यूशन जब करोगे तो क्या लिखोगे, गिवन है हम लोगों को क्या, एल वन तो है five point six two centimetre, और जो डेल्टा एल वन है वो कितना है, plus minus zero point zero one centimetre. ऐसे लिखा करो हमेशा। एल टू कितना है, four point three four centimetre. Delta L two कितना है, plus minus zero point zero two centimetre. Therefore difference निकालना है एरर लिमिट के साथ, डिफरेंस इन लेंथ। अब डिफरेंस लेंथ का कैसे निकालेंगे, तो भैया डिफरेंस निकालने के लिए सिंपल सा लॉजिक क्या है कि आप एल वन में से एल टू को माइनस कर दोगे, ये क्वांटिटी तो सिंपल माइनस हो जाएंगी, बट आपको पता है कि जब ये क्वांटिटी माइनस हो चाहे प्लस हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, जो एब्सोल्यूट एरर आती है वो तो हमेशा प्लस ही करनी होती है। तो क्वांटिटी को तो सिंपल आप माइनस कर दो, तो five point six two minus four point three four solve कर लेना, तो वन पॉइंट टू एट सेंटीमीटर ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। बट जो ये डेल्टा एल निकालोगे, एब्सोल्यूट एरर निकालोगे एल के मेजरमेंट में, वो कैसे आएगी, उसमें तो आपको डेल्टा वालों को प्लस ही करना है हमेशा, क्योंकि हम लोग मैक्सिमम पॉसिबल केस देखते हैं। तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन और ये क्या है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, तो कितना हो गया प्लस माइनस में ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री सेंटीमीटर। तो आप लोगों ने क्या करा, आप लोगों ने डिफरेंस निकाला और ये इसकी एरर लिमिट निकाली। तो ये एरर लिमिट हमने सीख ली थी कि कैसे निकालते हैं, एब्सोल्यूट एरर को ऐड करके निकालते हैं। तो फाइनल आंसर कैसा रहेगा, therefore required value is equal to, पहले तो ओरिजिनल वैल्यू लिखोगे one point two eight plus minus लगाओगे, फिर ये वाली वैल्यू लिखोगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री और बाहर क्या लिख दोगे मीटर सेंटीमीटर जो भी चल रहा है वो लिख दोगे। तो इस तरह से ऐसे क्वेश्चन को आप हैंडल करते हो, ठीक है। अब अगला, अगला क्वेश्चन देखो, लेंथ ब्रेथ है, एक रेक्टेंगुलर लैमिना यानी प्लेट है, उसकी लेंथ ब्रेथ इतनी है, ये लेंथ है, ये ब्रेथ के बारे में बोल रखा है। एरिया कैलकुलेट करना है एरर लिमिट के साथ, तो एरिया कैसे निकालेंगे, Multiplication वाला लॉजिक लगेगा, सीधी सी बात है। तो सॉल्यूशन करने से पहले लिख लो कि क्या क्या एल और बी की वैल्यू दे रखी है। तो गिवन है हमारे पास सॉल्यूशन में एल, एल कितना है टू पॉइंट थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। तो डेल्टा एल कितना है, डेल्टा एल भी समझ जाओगे ना, ये एल है, ये डेल्टा एल है, ये बी है, ये डेल्टा बी है। तो डेल्टा एल कितना दे रखा है ज़ीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर, बी कितना है, बी है वन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर और डेल्टा बी कितना है, डेल्टा बी है ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर, ठीक है। अब एरिया निकालना है, एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, area is equal to length into breadth. Multiplication में अगर फॉर्मूला है तो ए तो डायरेक्ट निकाल लोगे, बट डेल्टा ए निकालने के लिए तो फॉर्मूला इसी सिचुएशन का, अगर डेल्टा ए का फॉर्मूला निकालना है तो वो क्या होता है, वो फॉर्मूला तो ये निकालते हो ना, delta A upon A is equals to delta L upon L, बाहर प्लस माइनस भी लगाते हो, plus delta B upon B. यही तो सिखाया था तुम्हें पूरा कि Multiplication में अगर दो क्वांटिटी होती है तो उसका ऐसे फॉर्मूला बनता है एट लास्ट में। तो ये हम लोगों को अच्छे से आता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले ए निकाल लो, उसके बाद जब ए निकाल लोगे तो डेल्टा ए भी निकल जाएगा, क्योंकि भाई फाइनल आंसर तो क्या आएगा, फाइनल आंसर जो दोगे, फाइनल आंसर मैं यहाँ लिख देता हूँ, फाइनल आंसर कैसे दोगे, वो A plus minus delta A करके दोगे ना भाई, एरिया की वैल्यू प्लस उसमें एब्सोल्यूट एरर, तो आपको दोनों निकालने पड़ेंगे ना, एरिया भी निकालना पड़ेगा और एब्सोल्यूट एरर भी निकालनी पड़ेगी। एरिया तो यहीं से निकल जाएगा, ये एब्सोल्यूट एरर एरिया में कैसे निकलेगी, वो यहाँ से निकल जाएगी, कोई समस्या नहीं है। कैलकुलेशन तो देखो करनी पड़ेगी। तो ए कितना आया, एल, एल है 2.3 नज़र आ रहा है तुम्हें यहाँ पे, 2.3 इंटू बी कितना है 1.6। तो जब एरिया निकालोगे सॉल्व करोगे तो 3.68 के आसपास आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, कोई समस्या नहीं है, एरिया निकाल चुके। अब डेल्टा ए अपॉन ए वाले फॉर्मूले पे आ जाओ इधर, तो डेल्टा ए अपॉन ए, ठीक है, is equals to plus minus चल ही रहा है, डेल्टा एल, हाँ जी डेल्टा एल कितना है 0.2 है, डेल्टा एल के अपॉन में एल है, एल है 2.3 है, प्लस डेल्टा बी कितना है 0.1 है, बी कितना है 1.6 है। इस एरिया की यहाँ पे जो ये एरिया है इसकी वैल्यू को क्या लिख दोगे इसकी जगह पे अपॉन में 3.68 लिख देना, निकाल चुके ना। तो यहाँ से जब सॉल्व करोगे डेल्टा ए, तो डेल्टा ए सॉल्व करने में कोई समस्या नहीं होनी चाहिए भाई, पॉइंट हटा लेना यहाँ से, इसे सॉल्व कर लो, इसे सॉल्व कर लो, एलसीएम ले बिना, यहाँ कोशिश करना कि एलसीएम ना लो, बच्चे ये गलती करते हैं एलसीएम लेना शुरू कर देते हैं, 23 और 16 का एलसीएम लोगे बहुत कैलकुलेशन पड़ जाएगी। तो एक काम करना, पॉइंट से पॉइंट हटाना, two by twenty three, twenty three से टू को डिवाइड करके पॉइंट टू में आंसर निकालना, यहाँ पॉइंट टू में आंसर निकालना, दोनों को जोड़ देना और जो भी आएगी वैल्यू उसकी मल्टीप्लाई किससे कर दोगे, 3.68 वहाँ पे चला जाएगा, तो आपका डेल्टा ए जो निकल के आएगा लगभग वो आएगा प्लस माइनस कितना, plus minus zero point five five centimetre square. तो ऐसे डेल्टा ए निकालना होगा आपको, और जैसे ही ए और डेल्टा ए दोनों आप निकाल लोगे सॉल्व करके, तो फाइनल आंसर मैंने यहाँ पे लिख ही दिया। कैसे लिखोगे, A plus minus delta A की वैल्यू कितनी 3.68 सेंटीमीटर, डेल्टा ए की वैल्यू कितनी 0.55 सेंटीमीटर। तो आप आंसर मैच कर लेना, आपके पास ये वाली वैल्यू आ जाएगी। तो इस तरह से Multiplication वाले लॉजिक को हैंडल करते हैं। फॉर्मूला देख लो कि मल्टीप्लाई में है, डिवाइड में है, आपको हर तरह की सिचुएशन टैकल करनी मैंने सिखा दी, ठीक है। चलो अब इसके बाद देखिए इंपॉर्टेंट है फार्मूला, काफ़ी मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एनसीईआरटी का, ये काफ़ी बार रिपीट होता है एग्जाम्स में, ध्यान रखना इसको कैसे करेंगे। ये लास्ट क्वेश्चन आज के लिए, बाकी के क्वेश्चन आपको नेक्स्ट क्लास में करवाऊंगा। तो देख लो, दो रजिस्टर्स हैं, आर वन की वैल्यू इतने ओम है, आर टू की वैल्यू इतने ओम है, यानी आर वन आर टू है, ये उसमें एब्सोल्यूट एरर है 3 और 4 ओम की। एक बार इनको सीरीज में कनेक्ट करा, एक बार पैरेलल में, तो आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बताना है सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन का, एरर लिमिट के साथ बताना होगा, ऑब्वियस सी बात है। फॉर्मूले हम लोगों को अच्छे से पता है, सीरीज के लिए हमारे पास ये है, पैरेलल के लिए हमारे पास वन अपॉन वाला फॉर्मूला होता है। पैरेलल में हम लोगों को इस फॉर्मूले के साथ साथ इस फॉर्मूले में एरर लिमिट भी तो निकालनी होगी, तो पैरेलल के लिए हमने उसने हमें एक फॉर्मूला और दे दिया बना के, तो हम इसको भी यूज़ कर लेंगे एरर लिमिट निकालने के लिए। डेल्टा आर तो निकालोगे ना। सबसे पहला केस किसमें, सबसे पहले सॉल्यूशन में ये लिखते हैं आर वन आर टू है कितना, तो जो गिवन है सबसे पहले तो वो लिखते हैं, बाकी बात बाद में। आर वन, आर वन है 100 ओम, ठीक है, ये आर वन, ये उसकी एब्सोल्यूट एरर, और इसका डेल्टा आर वन कितना है वो है 3 ओम। Are to कितना है, are to है 200 ओम, डेल्टा आर टू कितना है वो है 4 ओम, तो कोई समस्या नहीं है। अब यहाँ से शुरू करते हैं ना केस वन।
केस वन कौन सा? फॉर सीरीज कॉम्बिनेशन। इन रजिस्टर्स का सीरीज कॉम्बिनेशन कैसे निकालेंगे? तो भैया सीरीज कॉम्बिनेशन के केस में फॉर्मूला क्या है? R is equals to R one plus R two, ठीक है। जब दो चीज़ें एडिशन में होती हैं तो जो ये वाली वैल्यू होती हैं ये भी ऐड होती हैं, और ये जो एब्सोल्यूट एरर है ये तो हमेशा ही ऐड होती हैं। तो क्या करोगे, आर निकाल लो आराम से। तो आर कितना आएगा, R will be equal to सौ प्लस दो सौ, तो हंड्रेड प्लस टू हंड्रेड कितना हो गया, आर हमारे पास आ गया इस जगह पे थ्री हंड्रेड ओम, ठीक है। एंड डेल्टा आर भी निकालोगे तो डेल्टा आर कैसे आएगा, डेल्टा आर निकालने के लिए delta R one plus delta, बड़ा आसान हुआ ना, एडिशन था तो कोई दिक्कत नहीं थी, डेल्टा वालों को भी जोड़ दिया, ठीक। तो तीन ओम प्लस चार ओम कितना आ गया, सात ओम आ गया। तो फाइनल आंसर सीरीज में क्या लिखोगे, ये वाली वैल्यू प्लस माइनस ये वाली वैल्यू, तो कैसे लिखोगे, देयरफॉर इन सीरीज जो हमारे पास आर आया फाइनली वो कितना आया, वो तीन सौ ओम प्लस माइनस सेवन इतने ओम। ऐसे तो ये हमारा सीरीज का आंसर आ गया, ठीक है। एक बार देख लेते हैं ज़रा इस वैल्यू को क्या आ रहा है, तो यही आ रहा है तीन सौ प्लस माइनस सेवन ओम, कोई दिक्कत नहीं, सीरीज बड़ा आसान है। अब जब बात आती है पैरेलल की, तो पैरेलल कॉम्बिनेशन फॉर्मूला बदल गया, आर डैश निकालने का फॉर्मूला बदल गया, इसके अलावा जो डेल्टा आर निकालोगे उसका फॉर्मूला उसने लिख के दे ही रखा है पूरा का पूरा। अब केस टू पे चलते हैं। तो केस टू किसके लिए, फॉर पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में जब चलेंगे तो पैरेलल कॉम्बिनेशन के लिए फार्मूला वन अपॉन आर है। हम इसका शॉर्टकट हमने टेंथ में सीख रखा है कि पैरेलल में अगर आर डैश निकालना है तो क्या करते हैं, दोनों रजिस्टर की मल्टीप्लाई करते हैं, अपॉन में दोनों का क्या कर देते हैं, एडिशन कर देते हैं। हम इसी से निकालेंगे भाई, वही फार्मूला है same to same. R one R two कितने कितने ओम है, आर वन आर टू सौ और दो सौ ओम है, ठीक है। तो निकाल लो हंड्रेड टू हंड्रेड की मल्टीप्लाई अपॉन में दोनों का एडिशन कितना आ जाएगा, तीन सौ आ जाएगा। Are dash is equal to दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगी तो दो सौ अपॉन तीन बचा, तो दो सौ अपॉन तीन कितना होता है, sixty six point six seven, यानी sixty six point six seven ohm हमारे पास आर डैश आ गया, कोई दिक्कत नहीं। अब इसकी एरर लिमिट भी तो निकालोगे, डेल्टा आर डैश के बिना थोड़ी ना काम चल जाएगा। तो डेल्टा आर डैश निकालने के लिए ही उसने तुम्हें ये कॉम्प्लिकेटेड सा फॉर्मूला दिया, उसको नोट करो। तो delta R dash upon R dash square is equal to delta R one upon R one square, इसको नोट कर लो। तो delta R dash upon R dash square is equal to delta R one upon R one square plus delta R two upon R two square. तो ये फॉर्मूला मैंने एज इट इज यहाँ पे नोट कर लिया। अब सारी वैल्यू भर दो। वैल्यू कैसे भरोगे, delta R dash upon R dash का स्क्वायर, तो आर डैश का स्क्वायर मतलब इसको बाद में यूज़ कर लेंगे, रखना तो पड़ेगा ही। हम्म, delta R one, delta R one कितना है, डेल्टा आर वन तीन है और डेल्टा आर टू कितना है, चार है। तो डेल्टा आर वन हमारे पास तीन है, ठीक है, और डेल्टा आर टू कितना है, चार है, अपॉन में आर वन और इसका are to का स्क्वायर है, यानी सौ और दो सौ का स्क्वायर है। तो यहाँ पे सौ का स्क्वायर और यहाँ पे 200 का स्क्वायर। समझ में आ रही है बात? इस तरह से हो गया ये, ठीक है। अब डेल्टा आर डैश कैलकुलेट करना है तो डेल्टा आर डैश क्या आ जाएगा, देखो कितना सिंपल हम लोग इस चीज़ को देखेंगे कि भाई यहाँ पे हमारे पास थ्री अपॉन टेन की पावर फोर हो गया, कोई दिक्कत नहीं, प्लस ऐसे ही करना फोर अपॉन टू की पावर कितना होता है, टू की पावर टू फोर होता है, फोर इंटू टेन की पावर कितना हो गया, फोर हो गया। ब्रैकेट में मल्टीप्लाई में क्या आ जाएगा, आर डैश स्क्वायर आ जाएगा। आर डैश कितना सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन, इसको वापस पीछे लेके जाओ, वापस कितना आया था टू हंड्रेड अपॉन थ्री, इसको यूज़ करना तो टू हंड्रेड अपॉन थ्री का स्क्वायर रखना पड़ेगा, तो टू हंड्रेड अपॉन थ्री का स्क्वायर, इससे कैलकुलेशन थोड़ी आसान पड़ेगी। तो delta R dash is equals to, हाँ जी क्या कॉमन आ जाएगा यहाँ से कट के, यहाँ से टेन की पावर फोर बाहर आ जाएगा भी, तो टेन की वन अपॉन टेन की पावर फोर मैंने यहाँ से बाहर उठा लिया, यहाँ कितना बचा मेरे पास तीन बचा, प्लस चार से चार कट गया यानी यहाँ पे वन बचा। देखो कितना आसान कैलकुलेशन हो गई, कुछ खास नहीं करना पड़ा। अब टू हंड्रेड यानी फोर इंटू टेन की पावर फोर हो गया, अपॉन में तीन का स्क्वायर कितना हो गया नौ हो गया, टेन की पावर फोर से टेन की पावर फोर कट गया, तीन और एक चार, चार चौक सोलह, सोलह अपॉन नौ, तो sixteen upon nine, sixteen upon nine को थोड़ा सॉल्व कर लेना तो तुम्हारे पास कितना आएगा वन पॉइंट एट ओम के आसपास आ जाएगी वैल्यू। देयरफॉर हमारे पास फाइनल आंसर कैसा आया, तो रिक्वायर्ड आंसर जो आएगा वो आया R dash plus minus delta R dash. तो भैया आर डैश कितना आया था, आर डैश sixty six point six seven आया था कि नहीं आया था, और ये आर डैश निकालने के लिए इतना झंझट करा तुमने वन पॉइंट एट ओम, ठीक है। तो ऐसे ही इस फॉर्मूले का यूज़ करके इस तरीके से कैलकुलेशन है, तुम्हारा दिमाग कितना चलता है कैलकुलेशन में इस बात पे डिपेंड करेगा। तुम इस कैलकुलेशन को फंसा भी सकते थे, अदरवाइज इस कैलकुलेशन को एक सिंपल वे में ले जाके सॉल्व भी कर सकते थे, कोई खास बात नहीं थी। तो इस तरह से इस सीरीज पैरेलल वाला क्वेश्चन किया जाता है। और मेरी बात मानना, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में, स्कूल्स के लोकल एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, कई स्कूल्स ने इसे रिपीट किया हुआ है, आपके एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। तो इतना आप लोग आज काम कर लोगे। यहाँ तक मैंने आप लोगों को बेसिक फॉर्मूले बता दिए, सारा कुछ पढ़ा दिया, कई सारे क्वेश्चन करवा दिए। अब इसके ऊपर बेस्ड अभी बहुत कुछ क्वेश्चन और भी वैरायटी के हैं, उनको मैं कवर करवा दूंगा। मेन चीज़ ये है कि आपको पांच टाइप आने चाहिए, एडिशन, subtraction, Multiplication और division, और पावर में कैसे एरर कैलकुलेट करते हैं वो आती है तो फिर कोई समस्या नहीं है, सारे क्वेश्चंस आराम से सॉल्व हो पाएंगे, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना ही। लास्ट क्लास हमारी होगी इसके बाद वाली, उसमें हमारा सब कुछ कवर अप हो जाएगा, ठीक है।